सबसे पहले मैं पुल्वामा के आतंग की हमले में सहीद जवानों को आदर पुर्वक सद्धांजली अर्पित करता हूँ उन्होंने देश की सेवा करते हुए अपने प्राण नियुचावर किये है दुख की इस गड़ी में मेरी और हर भारतियों की सम्वेदनाएं उनके परिवार के साथ है इस हमले की वज़े से देश में जितना आक्रोश है लोगों का खून खौल रहा है ये मैं भली भाती समझ पा रहा हूँ इस समय जो देश की अपिक्षाएं हैं कुछ कर गुजरने की भावना हैं वो भी स्वाभाविक है हमारे स्वरक्षागरों को पूर्ण स्वतंक्रता दे दी गई है हमें अपने सैनिकों के शौरिय पर उनकी बहुदूरी पर पूरा भरोसा है मुझे पूरा भरोसा है कि देश भक्ति के रंग में रंगे लोग सही जानकारिया भी हमारी एजन्सियों तक पहुंचाएंगे ताकि आतन को कुछलने में हमारी लड़ाई और तेज हो सके मैं आतकी संगठनों को और उनके सरपरस्टों को कहना चाहता हूं कि वे बहुत बड़ी गल्ती कर चुके हैं बहुत बड़ी कीमत उनको चुकाने पड़ेगी बहुत बड़ी